नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति कैसी होनी चाहिए, युवाओं से राय ले रहे cm Hemant. Hemant सरकार नई नियोजन नीति पर युवाओं की राय के मुताबिक आगे बढ़ेगी। मुख्यमंत्री ने शीतकालीन सत्र में कहा था कि जैसा युवा चाहेंगे वैसी नियोजन नीति बनाएंगे। इस कड़ी में आगे बढ़ते हुए मुख्यमंत्री की ओर से अभ्यर्थियों और युवाओं से उनकी राय ली जा रही है। बता दें, एसएमएस और ऑडियो कॉल से युवाओं से संपर्क कर सरकार किस ओर कदम बढ़ाए पूछा जा रहा है। मुख्य रूप से JSSC की ओर से रिक्तियां भरने वाले अभ्यर्थियों के मोबाइल पर छः डबल जीरो जीरो दो पाँच नंबर से मैसेज भेजकर पूछा जा रहा है कि नियोजन नीति एवं नियुक्ति प्रक्रिया पर आपकी राय जानना चाहते हैं। गौरतलब है कि पिछले वर्ष दिसंबर माह में Jharkhand हाईकोर्ट ने Hemant सरकार द्वारा फरवरी 2021 में बनाई गई नियोजन नीति को असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया था। Jharkhand में मौसम वैलेंटाइन डे से पहले पछुआ हवाओं की वजह से Jharkhand में ठंड बढ़ती जा रही है। राजधानी Ranchi और लौह नगरी जमशेदपुर के तापमान में एक बार फिर बड़ी गिरावट आई है। आगामी दिनों में इसमें और गिरावट आने के आसार हैं। इतना ही नहीं, आने वाले दिनों में आसमान में बादल भी छाएंगे, इससे मौसम और सर्द हो सकता है। मौसम विभाग ने बताया है कि वैलेंटाइन डे के रात हिमालयी क्षेत्र में नया पश्चिमी विक्षोभ तैयार होगा, जिससे मौसम बदल सकता है। बता दें, सोमवार को Ranchi के तापमान में 4.4 डिग्री की बड़ी गिरावट दर्ज की गई, जबकि जमशेदपुर का तापमान 3.4 डिग्री लुढ़क कर वहीं डाल्टनगंज में भी न्यूनतम तापमान 1.6 डिग्री गिर गया। Jharkhand में सुखाड़ का असर, 35 लाख टन कम हुआ धान का उत्पादन। Jharkhand में पिछले साल से करीब 35 लाख टन कम धान का उत्पादन हुआ है। कृषि निदेशालय से भेजी गई दूसरी रिपोर्ट में कहा गया है कि राज्य में करीब 18.53 लाख टन धान का उत्पादन हुआ है। राज्य में सूखा पड़ जाने के कारण इस बार खरीफ के मौसम में अच्छी खेती नहीं हुई थी। 226 प्रखंड को राज्य सरकार ने सूखाग्रस्त घोषित कर दिया था। बीते खरीफ में मात्र सात पॉइंट छः नौ लाख हेक्टेयर में ही धान लग पाया था। लक्ष्य करीब 18 लाख हेक्टेयर में धान लगाने का रखा गया था। बता दें, बारिश कम होने के कारण इस वर्ष मक्का का उत्पादन भी करीब दो लाख टन कम हुआ है। बीते साल करीब चौहत्तर पॉइंट तीन छः लाख टन खाद्यान्न का उत्पादन हुआ था। इस वर्ष मात्र बत्तीस पॉइंट सात छः लाख टन खाद्यान्न का उत्पादन हुआ है। बीते साल करीब पैंसठ लाख टन के आसपास तेलहन दलहन छोड़ अन्य फसलों का उत्पादन हुआ था। वहीं इस साल यह उत्पादन करीब 26 लाख टन के आसपास की है।
Jharkhand के नवनियुक्त राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन 18 या 19 फरवरी को ले सकते हैं शपथ। Jharkhand के नवनियुक्त राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन 18 या 19 फरवरी को शपथ ले सकते हैं, इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। नवनियुक्त राज्यपाल राजभवन स्थित बिरसा मंडप में शपथ लेंगे। यह भी चर्चा है कि राज्यपाल के शपथ ग्रहण पहले Jharkhand उच्च न्यायालय के एक मुख्य न्यायाधीश का शपथ ग्रहण हो सकता है। ऐसी स्थिति में नए मुख्य न्यायाधीश ही सीपी राधाकृष्णन को राज्यपाल के पद के लिए शपथ दिलाएंगे। हालांकि अभी तक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति नहीं हुई है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने उत्तराखंड उच्च न्यायालय के न्यायाधीश संजय कुमार मिश्रा को Jharkhand उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाने की अनुशंसा केंद्र सरकार को भेज दी है, लेकिन अभी तक नियुक्ति की सूचना जारी नहीं हुई है। नियोजन नीति पर नए सिरे से मंथन शुरू। स्थानीयता को परिभाषित करने की कोशिशों के बीच इस बात के संकेत मिलने लगे हैं कि राज्य सरकार भले ही भाषा के मुद्दे पर समझौता कर ले, लेकिन Jharkhand से ही मैट्रिक और इंटर पास करने की अनिवार्यता को किसी न किसी तरीके से जारी रखने की सोच आगे बढ़ रही है। सत्ताधारी दल और गठबंधन के नए नेता इसके पक्षधर हैं कि Jharkhand में नौकरी उन्हें ही दिया जाए जो यहाँ के मूल निवासी हैं और जिन्होंने Jharkhand से ही मैट्रिक और इंटर की पढ़ाई पूरी की हो। बता दें कि हाई कोर्ट ने स्थानीयता के आधार पर नियोजन नीति को रद्द कर दिया था। इसके खिलाफ अभी तक राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाया है। इसी बीच यह स्पष्ट हो रहा है कि नीति के निर्धारण के बाद ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो सकती है। cm Hemant का बीजेपी पर हमला, सरकार गिराने के लिए लेना होगा सात जन्म। खतियानी जोहार यात्रा में सोमवार को चतरा पहुंचे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मुख्य विपक्षी दल भाजपा पर जमकर प्रहार किया। सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि विपक्ष लाख प्रयास कर ले, लेकिन फायदा नहीं होने वाला है। सरकार गिराने के लिए उन्हें सात जन्म लेना होगा। सीएम ने कहा है कि जिस दिन से सरकार अस्तित्व में आई है उसी दिन से साजिश रची जा रही है। अपने स्तर से हर संभव प्रयास करके थक चुके हैं तो अब एजेंसियों को पीछे लगा दिया है। देश की आज़ादी और प्रदेश को पृथक बनाने में उनकी कोई भूमिका नहीं है। धन बल के सहारे सत्ता पर कब्जा कर लिए हैं। अब पोल खुलने लगी है। मित्र का घोटाला सामने आया है। इस प्रकार यदि तीन चार और घोटाले सामने आए तो देश की स्थिति श्रीलंका जैसा हो सकती है। लोहरदगा पुलिस के हत्थे चढ़े पीएलएफआई के चार उग्रवादी। लोहरदगा में उग्रवादियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में स्थानीय पुलिस को फिर एक बार बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने People's Liberation Front of India के चार उग्रवादियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। गिरफ्तार उग्रवादियों में पीपरटोली निवासी राम प्रवेश सिंह, सोनू उरांव, करगे निवासी सुनील कुमार साहू, लोहरदगा जिले के सेन्हा थाना क्षेत्र के बक्सी डीपा निवासी प्रवीण शामिल हैं। इनकी निशानदेही पर एक सुतली बम और चोरी के तीन मोटरसाइकिल बरामद किए गए। यह सभी पीएलएफआई के एरिया कमांडर कृष्णा यादव के लिए काम करते थे।
Jharkhand के प्रवासी मजदूरों की मौत का नहीं थम रहा सिलसिला। Jharkhand में गिरिडीह के बगोदर, डुमरी, सरिया, हजारीबाग के विष्णुगढ़ आदि क्षेत्र में एक के बाद एक लगातार हो रही प्रवासी मजदूरों की मौत व विदेशों में फंसने का सिलसिला नहीं थम रहा है। इसी कड़ी में अब गिरिडीह जिले के सरिया थाना क्षेत्र के अंतर्गत बलीडीह निवासी स्वर्गीय रामेश्वर मंडल के 40 वर्षीय पुत्र पियारी मंडल की बेंगलुरु में रविवार रात को मौत हो गई। इसकी सूचना सुबह मिलते ही यहाँ स्वजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। उनकी पत्नी पार्वती देवी, बेटी इक्कीस वर्षीय पूजा कुमारी, पंद्रह वर्षीय सुलेखा कुमारी, पुत्र उन्नीस वर्षीय आशीष कुमार और चौदह वर्षीय आनंद कुमार मंडल सभी के बीच मातम पसरा हुआ है। परिजनों को यह भी नहीं पता है कि कैसे उनकी मौत हो गई है। Ranchi सदर अस्पताल में यूट्यूबर और नर्स के बीच फाइटिंग। राजधानी Ranchi से मारपीट का एक मामला सामने आया है। यह मामला है Ranchi सदर अस्पताल का, जहां एक यूट्यूबर और नर्सों के बीच जमकर मारपीट हुई। काफ़ी देर तक हंगामा होता रहा। बाद में पुलिस के आने पर मामला शांत हुआ है। दरअसल नेहा खान नाम के यूट्यूबर ने बताया है कि सदर अस्पताल में नर्सों के द्वारा पैसे की मांग की जा रही थी, जिसका विरोध करने पर नर्सों के झुंड ने उन पर हमला कर दिया। उनके साथ गाली गलौज की। घटना को लेकर लोअर बाजार थाना में मामला दर्ज कर लिया गया है। Ranchi में अनुबंधित स्वास्थ्य कर्मियों का अनशन जारी। Ranchi के राजभवन के समक्ष इक्कीसवें दिन भी अनुबंध पर कार्यरत स्वास्थ्य कर्मियों का आमरण अनशन जारी रहा। इस दौरान आंदोलनरत स्वास्थ्य कर्मियों ने कहा है कि हमारे साथी एक एक कर अस्पताल में भर्ती हो रहे हैं और सरकार कुंभकर्णी निंद्रा में सोई हुई है। सरकार को जगाने के लिए आंदोलनरत स्वास्थ्य कर्मियों ने मशाल जुलूस निकालने और मंत्री के आवास का घेराव करने का निर्णय लिया है। बता दें, सेवा नियमितीकरण की एक सूत्री मांग को लेकर एनएचएम के अनुबंधित नर्सों और पारा मेडिकल कर्मी 24 जनवरी से आमरण अनशन पर हैं। इनकी राज्यव्यापी हड़ताल के भी 28 दिन हो चुके हैं। कई अनशनकारियों की तबीयत भी बिगड़ चुकी है। इसके बावजूद इनके अभी तक सरकार या स्वास्थ्य विभाग की ओर से कोई निर्णय नहीं लिया गया है। Jharkhand के राजभवन पर टिकी निगाह है, अब खुल सकता है लिफाफे का राज। सीपी राधाकृष्णन को Jharkhand का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। वर्तमान राज्यपाल रमेश बैस को महाराष्ट्र का राज्यपाल बनाया गया है। ऐसे में क्या नए राज्यपाल चिपके हुए लिफाफे को खोलेंगे या फिर लंबे समय के लिए लिफाफा चिपका ही रहेगा? बता दें, एक बार फिर Jharkhand के राजभवन पर सबकी निगाहें टिक गई है। सवाल बस एक ही है कि क्या चुनाव आयोग से आया लिफाफा अब खुल सकता है? ऐसा इसलिए क्योंकि राज्यपाल रमेश बैस अब महाराष्ट्र जा रहे हैं और उनकी जगह पर पहली बार राज्यपाल बनकर सीपी राधाकृष्णन Jharkhand आ रहे हैं। यह ऐसा लिफाफा है जिसमें Jharkhand की सरकार की तकदीर लिखी हुई है। फिर भी राज्यपाल रमेश बैस इसका राज नहीं खोल पाए या यूँ कहे कि राज खोलना नहीं चाहा।
cm Hemant ने महंगाई को बीजेपी की भौजाई बताया। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को महंगाई और बेरोजगारी के मसले को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोलते वक्त बहक गए। उन्होंने कहा है कि भाजपा ने कभी महंगाई को डायन कहा था, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि महंगाई बीजेपी की भौजाई बन गई है। बता दें, चतरा जिले में खतियानी जोहार यात्रा के तहत एक जनसभा को संबोधित करते हुए सोरेन ने आरोप लगाया है कि भाजपा ने 20 साल तक Jharkhand पर शासन किया, लेकिन किसी भी आदिवासी मुख्यमंत्री को अपना कार्यकाल पूरा नहीं करने दिया। उन्होंने कहा है कि ऐसे जब एक आदिवासी अब राज्य की कमान संभाल रहा है तो भाजपा उसकी सरकार को गिराने की कोशिश कर रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा, संपर्क के शासन के दौरान कीमतों में मामूली वृद्धि पर हंगामा करने वाली भाजपा अब एलपीजी सिलेंडर की कीमत एक हज़ार रुपये से अधिक और एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ रुपये से अधिक होने पर चुप है। Ranchi में सात हजार ऑटो का पहिया थमे। राजधानी Ranchi में अवैध वसूली के खिलाफ रातू रोड इलाके में सोमवार को ऑटो का पहिया थम गया है। किशोरी यादव चौक से शहर के पांच मार्गों के लिए खुलने वाले सात हजार ऑटो नहीं चले। Ranchi जिला ऑटो चालक यूनियन के वाहन पर ऑटो चालक हड़ताल पर रहे। इस दौरान चालकों ने न तो खुद ऑटो चलाया और न ही किसी दूसरे को चलाने दिया। हड़ताल का समर्थन करने वालों में जमकर उत्पात मचाया। जाकिर हुसैन पार्क, कांके चांदनी चौक, रातू तिलता आदि जगहों पर चालकों ने कई ऑटो के शीशे को क्षतिग्रस्त कर दिया। ऑटो चलाने वालों के साथ धक्का मुक्की और मारपीट भी की है। पंद्रह फरवरी से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे व्यवसायी। Jharkhand राज्य कृषि उपज एवं पशुधन विपणन विधेयक 2022 बिल को Jharkhand सरकार द्वारा मंजूरी दिए जाने के विरोध में federation of Jharkhand chamber of commerce and industries के आह्वान पर खूंटी जिले के तमाम गल्ला किराना से जुड़े हुए थोक व खुदरा विक्रेता पंद्रह फरवरी से अनिश्चितकालीन के लिए अपने अपने प्रतिष्ठान को बंद रखेंगे। खूंटी चैम्बर के ज्योति सिंह ने कहा है कि हड़ताल के दौरान गल्ला किराना से जुड़ी सभी दुकानें, फल व सब्जी, मीट मछली दुकान विक्रेता आदि व्यवसायी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे। खूंटी के थोक किराना के व्यवसायी सामानों की लोडिंग रविवार से ही स्थगित कर रखा है। फल विक्रेताओं ने ऑर्डर पर फल देना बंद कर रखा है। व्यवसायियों की हड़ताल के कारण लोग अभी से ही अपनी खाने पीने के सामानों का स्टॉक बना रहे हैं। क्षमता से ज़्यादा बच्चों को बैठाया जा रहा है स्कूलों के वाहनों पर। खूंटी शहर के सरकारी व निजी स्कूलों के अधीन चलने वाले बस, ऑटो, वैन समेत अन्य वाहनों में बच्चों को सुरक्षित रखने के इंतजाम काफ़ी कम दिखाई पड़ रहा है। लेकिन स्कूल संचालकों को शिक्षा के साथ सुरक्षा से ज़्यादा अपने व्यवसाय की पड़ी है। तभी तो खूंटी में नियम कानून को ताक पर रखकर स्कूल के बच्चों से भरे वाहनों को चलाया जा रहा है। बता दें, इन वाहनों से रोजाना कई बच्चे स्कूल आना जाना करते हैं। कुछ निजी स्कूलों को छोड़कर कई स्कूल या उनके वाहनों में सुरक्षा मानकों का पालन नहीं होता है।
राज्य स्तरीय सहाय कप प्रतियोगिता 16 से 18 तक। पहली राज्य स्तरीय सहाय कप प्रतियोगिता 16 से 18 फरवरी तक खेली जाएगी। इसे लेकर सोमवार को खेल निदेशक सरोजनी लकड़ा की अध्यक्षता में खेल निदेशालय में आयोजन समिति की बैठक हुई। इसमें बताया गया कि फुटबॉल, एथलेटिक्स, वॉलीबॉल व हॉकी खेलों में जिला स्तर के विजेता भाग लेंगे। बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम और मंदिर मैदान में फुटबॉल, बरियातू एस्ट्रोटर्फ हॉकी मैदान में हॉकी, ऑक्सीजन पार्क में वॉलीबॉल व एथलेटिक्स के इवेंट बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम के सिंथेटिक ट्रैक पर होंगे। खेल निदेशालय ने बताया कि प्रतियोगिता के प्रचार प्रसार के लिए Ranchi शहर के तेरह जगहों पर होर्डिंग लगाए जाएंगे। इसका उद्देश्य राजधानी वासियों को प्रतियोगिता के आयोजन के उद्देश्य के बारे में बताना है। सहाय योजना राज्य के पांच नक्सल प्रभावित जिलों सरायकेला, खरसावां, चाईबासा, खूंटी, सिमडेगा और गुमला में चल रही है। Jharkhand में ड्रॉप आउट बच्चों को स्कूल लाएंगे मास्टर जी। Jharkhand के ड्रॉप आउट बच्चों को शिक्षक स्कूली शिक्षा से जोड़ेंगे। शिक्षक स्कूल के पोषण क्षेत्रों के घरों में जाएंगे और जो बच्चे स्कूली शिक्षा से महरूम हैं उन्हें स्कूल में नामांकित करेंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। सभी स्कूल कैंपेन चलाकर इसे सुनिश्चित करेंगे ताकि कोई बच्चा ड्रॉप आउट न रह सके। बता दें, राज्य सरकार ने शिशु पंजी अपडेट करा रही है। इसमें ड्रॉप आउट होने वाले छात्र छात्राएं भी सामने आ रहे हैं। शिक्षक उनके ड्रॉप आउट होने के कारण भी अपडेट कर रहे हैं। अब तक अड़तालीस फीसदी शिशु पंजी को अपडेट किया जा चुका है। एलपीजी कनेक्शन पर सोलह सौ रुपये मदद दे रही मोदी सरकार। एलपीजी सिलेंडर का नया कनेक्शन लेने वालों को केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार आर्थिक मदद दे रही है। अगर आप 14.2 किलो का एलपीजी सिलेंडर का कनेक्शन ले रहे हैं तो आपको सोलह सौ रुपये की मदद मिलेगी। वहीं पाँच किलो वाले सिलेंडर पर ग्यारह सौ पचास रुपये की आर्थिक मदद मिलेगी। सरकार की ओर से जो आर्थिक मदद मिल रही है उसमें सिलेंडर के लिए security deposit, pressure regulator, LPG hose, domestic gas consumer card और इंस्पेक्शन, इंस्टॉलेशन, डेमोन्स्ट्रेशन चार्जेस शामिल हैं। पीएम मोदी की सरकार यह आर्थिक मदद उन लोगों को दे रही है जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत एलपीजी सिलेंडर का कनेक्शन ले रहे हैं। इस योजना के तहत सिलेंडर लेने की सबसे बड़ी खुशी यह है कि पहली बार भरा हुआ सिलेंडर मिलेगा। धन्यवाद।